wealthsky की न्यू इंटरेस्टिंग एक्साइटिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम Nifty and bank Nifty option chain के बारे में उसको समझने की कोशिश करेंगे, अंडरस्टैंड करेंगे कि यहाँ पे जो आज की जो वॉलेटिलिटी थी इसके बेसिस पे कल expiry किस लेवल पे हो सकती है और क्या रेंज रहेगी मार्केट में, इस चीज़ को हम समझने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से चलते हैं ऑप्शन चेन डाटा पे, देखते हैं और समझते हैं। फाइनली दोस्तों मैं आ गया हूँ एनएसई की वेबसाइट पे, जहाँ पे हम Nifty and bank Nifty option chain data समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो सबसे पहले आज की क्लोजिंग आप देख सकते हैं 97 पॉइंट Nifty गिर के बंद हुआ है। और जैसा कि यहाँ पे मैंने आपको कल के ट्रेडिंग सेशन में बताया था आपको कल के वीडियो में कि अगर हम 11,300 के ऊपर कामकाज करेंगे तो हम पॉजिटिव हैं और 11,300 के नीचे कामकाज करेंगे तो हम नेगेटिव हैं। तो उसको हम समझेंगे कि आज के मॉर्निंग ट्रेडिंग सेशन में 11,300 के पार निकले, लेकिन जैसे हम 11,300 के नीचे गए तो उसके ऊपर दोबारा से निकल नहीं पाए। तो वो फर्स्ट इंडिकेशन था कि मार्केट में ऊपर से प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। तो यहाँ पे जैसा कि मैंने आपको कल एक और चीज़ बताई थी कि ऊपर के लेवल पे आपको सावधानी रखनी है क्योंकि मार्केट में वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा हो सकती है थोड़ी देर के लिए। तो जैसा कि आज के दिन की जो वॉलेटिलिटी थी वो इतनी ज़्यादा हो चुकी थी कि आपने देखा कि यहाँ पे खासकर कुछ हैवी वेट्स जैसे कि रिलायंस, HDFC bank, इन्होंने मार्केट में पार्टिसिपेट नहीं किया, जिसकी वजह से Nifty दस ग्यारह तीन सौ के ऊपर ट्रेड नहीं कर पाया। Bank Nifty थोड़ा सा पुल कर रहा था but end of the day में Bank Nifty में भी प्रॉफिट बुकिंग आ गई। तो अगर देखें यहाँ पे देखो ऑप्शन चेन में अगर चेक करें तो यहाँ पे सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ आती है ग्यारह तीन सौ। क्लियरली आपको दिख रहा है कि fifty four lakh forty two thousand का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे खड़ा है और आज ही के दिन में कितना तेईस ऑलमोस्ट चौबीस लाख का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे ऐड हो गया है। इसका मतलब क्या है कि ग्यारह तीन सौ हमारे लिए कल के दिन में बहुत ही ज़्यादा सबसे बड़ा हडल है। इवन ग्यारह तीन सौ अब हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इस पर्टिकुलर सीरीज में हडल नहीं होगा, आगे आने वाले दिनों में भी होगा। इसके पीछे क्या लॉजिक होगा ये भी मैं आपको एक्सप्लेन करके बताऊंगा। तो सबसे पहले हमने ग्यारह तीन सौ की बात करी तो ग्यारह दो सौ की भी बात करते हैं। तो ग्यारह दो सौ पे आप देख सकते हो छब्बीस लाख अस्सी हज़ार का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है, प्लस ग्यारह दो सौ की जो कॉल है वहाँ पे और ग्यारह दो सौ की जो पुट है यहाँ पे आप देख सकते हो कि twenty four lakh eighty thousand का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे खड़ा है, जिसमें कि आप देख सकते हो नौ लाख तैंतीस हज़ार का ओपन इंटरेस्ट घटता हुआ दिखाई दिया। बेसिकली क्या हुआ है कि जो मैं वॉलेटिलिटी की बात कर रहा था उसके पीछे का रीज़न क्या था। देखो मार्केट में क्या हुआ, कंटिन्यूसली तेज़ी हुई, ठीक है, इस पर्टिकुलर सीरीज में, और हम ग्यारह तीन सौ तक गए। अब है क्या कि ये जो कंटिन्यूसली ये जो पुट राइटर्स हैं इन्होंने बेसिकली कभी ना कभी तो इनको अपनी प्रॉफिट बुकिंग करनी थी, तो वो सबसे बेस्ट आज का दिन है कि इन्होंने अपनी प्रॉफिट बुकिंग करके, क्योंकि ज़्यादातर लोग अपनी प्रॉफिट बुकिंग इसलिए कर लेते हैं क्योंकि expiry के दिन क्या होता है कि मार्केट जहाँ पे खुलता है उसी के नैरो रेंज में पार्टिसिपेट करना स्टार्ट कर देता है। तो आज का दिन सबसे बेस्ट होता है प्रॉफिट बुकिंग करने के लिए। तो आप देख रहे हो कि कितनी तेज़ी से यहाँ पे पुट राइटिंग में आपको दिख रहा है कि ओपन इंटरेस्ट घटता हुआ दिखाई दिया है। तो ये बेसिकली ये जो ऊपर से जो प्रेशर आया था वो यही प्रॉफिट बुकिंग की वजह से ही आया था, क्योंकि जिन लोगों ने लॉन्ग कर रखे थे उन लोगों ने सिंपल सी अपनी पोजीशन काटी है तो मार्केट ऊपर से नीचे आ गया। अब कल के दिन में देखेंगे कि कल के दिन में कौन से लेवल पे मार्केट खुलता है। फिलहाल आप समझिए कि ग्यारह दो सौ के पास हम क्लोज हुए हैं। अगर हम देखें तो ग्यारह दो सौ दो पे क्लोज हुए हैं। कल अगर हम ग्यारह दो सौ दो के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करेंगे तो समझ लीजिए कि ग्यारह दो सौ फिर हम ग्यारह हज़ार सौ के आसपास कहीं एक्सपायर हो सकते हैं। और अगर हम ग्यारह हज़ार सौ के तोड़ के नीचे जाते हैं तो फिर आप थोड़ा सा और प्रेशर देख सकते हो यहाँ पे, क्यों कि यहाँ पे आप देख सकते हो ग्यारह दो सौ पे अभी भी आप देख सकते हो कि ऑलमोस्ट कितना, सॉरी ग्यारह दो सौ, ये जो ग्यारह दो सौ है यहाँ पे अभी भी आपका चौबीस लाख अस्सी हज़ार का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है। प्लस इसके ऊपर आप देख सकते हो ग्यारह लाख का और दस लाख का, यानी अगर मोटा मोटा देखें तो पैंतीस और पैंतालीस लाख का ओपन इंटरेस्ट है जो कि ग्यारह दो सौ के ऊपर है। तो ये कल एक्सपायर होना है, तो ग्यारह दो सौ के नीचे अगर मार्केट जाता है तो एक तो जो कॉल राइटर था इनका प्रेशर और प्लस यहाँ पे इनकी जो लॉन्ग बने हुए उनकी अनवाइंडिंग की वजह से भी मार्केट नीचे आएगा, तो वो हो सकता है नीचे मार्केट को और ले जा सकता है। ग्यारह हज़ार सौ पे अभी क्लियरली यहाँ पे दिख रहा है कि कॉल राइटर ज़्यादा नहीं है, तो यहाँ पे जो ये पुट राइटर हैं ये हो सकता है मार्केट को सपोर्ट देने की कोशिश करेंगे। तो कहीं ना कहीं मार्केट ग्यारह हज़ार सौ ग्यारह हज़ार दो सौ के बीच में ट्रेड कर सकता है, लेकिन अगर हम ग्यारह हज़ार दो सौ के ऊपर ट्रेड करते रहे तो फिर हम थोड़ी सी और यहाँ पे कह सकते हैं ऊपर की तरफ बढ़ सकते हैं। तो जो लेवल होगा वो ग्यारह हज़ार दो सौ साठ सत्तर का जोन होगा, उस लेवल तक हम जा सकते हैं। बट वहाँ पे आपको कोई बाय नहीं, बाइंग नहीं करनी है। चार्ट पे समझ लेते हैं कि चार्ट पे कैसा दिख रहा है Nifty का चार्ट, तो उसको समझ लेते हैं। सबसे पहले आप एक चीज़ समझिए कि देखो यहाँ पे हुआ क्या, हमने कल ब्रेकआउट दिया और ब्रेकआउट देने के बाद हम दोबारा से नीचे आ गए, ठीक है। तो एक तरीके से अगर देखा जाए तो ये ब्रेकआउट फेलियर भी हो सकता है। तो आप ये क्लियरली समझ लीजिए कि अगर आपको गिरावट में पार्टिसिपेट करना है, यानी Nifty अगर आपको शॉर्ट करना है तो आप Nifty को शॉर्ट करिए, ठीक है। ग्यारह हज़ार सौ के नीचे Nifty निकलता है तो आप डेफिनेटली Nifty को शॉर्ट करिए फॉर द टारगेट ऑफ 10,900। ये 300 पॉइंट की गिरावट आपको Nifty के अंदर या प्रॉफिट बुकिंग जो भी बोल सकते हो आती हुई दिखाई दे सकती है। किस लेवल के नीचे? ग्यारह हज़ार सौ के नीचे। तो ग्यारह हज़ार सौ के नीचे आपको परफेक्टली Nifty शॉर्ट है फॉर द टारगेट ऑफ 10,900 या 10,850, जो कि अप्रोक्सीमेशन 200 डे मूविंग एवरेज है। उस लेवल तक Nifty दोबारा से जा सकता है। अब इस ब्रेकआउट फेलियर का मैं सिंपल सी चीज़ है, अगर ये ब्रेकआउट फेलियर हुआ है तो मार्केट में इस ग्यारह हज़ार तीन सौ पचास आपका Stoploss होना चाहिए शॉर्ट साइड का। ये चीज़ है सिंपल है। जिसको अभी भी शॉर्ट बनाना है वो अभी भी शॉर्ट बना सकता है, जिसको नहीं बनाना है या लेवल टूटने का वेट करना है तो वो तब भी शॉर्ट बना सकता है, लेकिन Stoploss आपका क्लियरली ग्यारह हज़ार तीन सौ पचास होना चाहिए। ग्यारह हज़ार तीन सौ पचास के ऊपर निकले आप अपने शॉर्ट से निकल जाइए। वीकनेस का जो सबसे पहला फर्स्ट साइन कल के दिन में मिलेगा वो मिलेगा अगर हम ग्यारह हज़ार एक सौ पचास के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करते हैं तो ये यहाँ से और आपको वीकनेस मार्केट में देखने को मिल सकती है। ऊपर जो हर्डल मिल सकता है वो दोबारा से ग्यारह हज़ार दो सौ पैंतीस मिल सकता है, क्योंकि हम इस चैनल के अंदर दोबारा से आ गए तो ऊपर के लेवल पे नज़र रखिएगा। ग्यारह हज़ार दो सौ पैंतीस अगर निकालते हैं तब जाके थोड़ी बहुत और मार्केट में पुल बैक आ सकता है, तो इस चीज़ पे आप फोकस ज़रूर करिएगा। अगर हम Bank Nifty में बात करें तो Bank Nifty एग्जैक्टली आप देख सकते हो कि ये कल का चार्ट था, तो कल मैंने आपको क्लियरली बताया था कि बाईस हज़ार तीन सौ के ऊपर ही Bank Nifty में बाय बनता है और बाईस हज़ार तीन सौ के ऊपर अगर निकलेगा तो आपको बाईस सात सौ तक के टारगेट मिलेंगे। तो एग्जैक्टली आज आप देख सकते हो कि Bank Nifty कहाँ पे जाके बाईस तीन सौ पे जाके ही यहाँ पे अटकने लगा। आप देख रहे हो ये लेवल था जो हमने कल मार्क किया था, इसके ऊपर नहीं निकल पाया। बेसिकली वो लेवल ये था, लेकिन मैंने उसको राउंड फिगर में आपको बताया था बाईस तीन सौ का। तो आप देख रहे हो बार बार Bank Nifty ऊपर जाने की कोशिश कर रहा था लेकिन नीचे आ जा रहा था। तो जब ऊपर नहीं जा पाया तो सिंपल सी चीज़ है, जब ऊपर नहीं जा पाया तो जो बेसिकली Bank Nifty में जो लॉन्ग बने थे, जो पुट राइटर्स ऐड हुए थे सुबह सुबह, उन्होंने अपने पोजीशन में प्रॉफिट बुक करना पसंद किया और जिसकी वजह से Bank Nifty नीचे आ गया। तो कल के लिए हमारे पास जो Bank Nifty की रेंज है वो बाईस तीन सौ से लेके इक्कीस छः सौ की है। अगर इस रेंज से हम बाहर निकलते हैं ऊपर की साइड तो हम बाईस तीन सौ से लेकर बाईस सात सौ के बीच में ट्रेड कर सकते हैं। जो मेन रेंज होगी Bank Nifty की वो बाईस हज़ार से लेकर बाईस तीन सौ होगी। अगर हम बाईस हज़ार के नीचे जाते हैं तो इक्कीस हज़ार छः सौ से लेकर बाईस हज़ार होगी। तो इस तरीके से आप प्लान कर सकते हो आप कल का ट्रेडिंग सेशन। मेन इंपॉर्टेंट होगा कि कल की ओपनिंग किस लेवल पे होती है। अगर हम ग्यारह हज़ार दो सौ के ऊपर ओपन होते हैं तो ग्यारह हज़ार दो सौ आपके लिए सपोर्ट की तरह काम कर सकता है यहाँ पे। बट अगर हम ग्यारह दो सौ के नीचे ओपन हुए तो वो फिर हमारे लिए रेजिस्टेंस बन जाएगा, तो हम फिर वॉच करेंगे ग्यारह हज़ार एक सौ पचास। अगर वो टूटता है तो फिर थोड़ी सी और वीकनेस आ सकती है मार्केट के अंदर। करेंटली डाउ फ्यूचर की बात कर लेते हैं तो देखो 43 पॉइंट ऊपर कामकाज कर रहा है। ये सुबह ऑलमोस्ट डेढ़ सौ पॉइंट तक नेगेटिव में चला गया था, देख सकते हो आप छब्बीस दो सौ का, इसने छब्बीस दो सौ करीब छब्बीस है एक सौ अस्सी तक का लो बनाया है। तो नज़र रखिए इस पर, क्योंकि आज कह सकते हैं फेड का जो आउटकम है आज नहीं तो कल आना है वो चीज़, तो उस पर भी आप नज़र रखिएगा। दूसरी चीज़ है यहाँ पे देखो, अगर हम बात करें तो डे चार्ट पे आप देखो क्लियरली, आप देख रहे हो ये जुलाई के महीने में भी आप कंटिन्यूसली जुलाई के महीने पे आप कहाँ से स्टार्ट हुए थे, दस तीन सौ से स्टार्ट हुए थे, हम ग्यारह तीन सौ तक गए। हज़ार पॉइंट आपने इस पर्टिकुलर सीरीज़ में भी आपने ऊपर की तरफ मार्केट को देखा। तो पिछले अगर मार्च के बाद देखें तो अप्रैल, मई, जून, जुलाई चार महीने से नॉन स्टॉप तेज़ी हो रही है। तो अब क्या होगा, ये जो लेवल है ना ग्यारह तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, ये लेवल बहुत ही अच्छे लेवल है प्रॉफिट बुकिंग के लिए, क्योंकि इतने शॉर्ट टर्म में ही स्टॉक्स साठ साठ, सत्तर सत्तर, अस्सी अस्सी, हंड्रेड हंड्रेड, वन फिफ्टी परसेंट तक के रिटर्न दे रहे हैं। तो ऊपर के लेवल पे प्रॉफिट बुकिंग आना तय है। तो अब यहाँ से जो अपसाइड होगी वो बहुत ही ज़्यादा स्लो होगी और बहुत ही ज़्यादा हर एक लेवल एक रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा। मतलब समझिए हर एक लेवल रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा। क्यों करेगा? क्योंकि ऊपर के लेवल पे हर एक लेवल पे प्रॉफिट बुकिंग होना तय है। ऊपर हम तभी जाके टिक सकते हैं ग्यारह चार सौ, ग्यारह पाँच सौ पे, जब हम Bank Nifty हमारा पार्टिसिपेट करना स्टार्ट करें। तो Bank Nifty तो फिलहाल तेईस हज़ार के ऊपर नहीं टिक पा रहा, तो Nifty इतनी जल्दी ऊपर नहीं टिक पाएगा। तो Bank Nifty को आप पार्टिसिपेट करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर देखा जाए तो ऑलमोस्ट सारे सेक्टर्स, हमने आईटी को चलते हुए देख लिया, ऑयल एंड गैस को चलते हुए देख लिया, रिलायंस ने अपना एक बहुत अच्छा मूवमेंट दिखाया है। अगर और एफएमसीजी की बात करें तो वो भी एक अच्छा मूवमेंट दिखा चुका है, ऑटो सेक्टर ने भी काफ़ी अच्छा मूवमेंट दिखाया है। तो कहीं ना कहीं सिर्फ बैंक ही ऐसे है सेक्टर जो कि मार्केट में कह सकते हैं ड्रैगर रहा है। हर वीकनेस पे सबसे पहले बैंक की ही पिटाई आती है, तो वो चीज़ है। तो जब तक बैंक्स नहीं चलेंगी तो ऊपर के लेवल पे आपको ज़्यादा Nifty ऊपर के लेवल नहीं दिखा पाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा आप मान के चलिए ग्यारह पाँच सौ, बस ग्यारह पाँच सौ के ऊपर इतनी जल्दी नहीं टिक सकता। उसके लिए Bank Nifty को पुल बैक दिखाना पड़ेगा। अब Bank Nifty के लिए या तो कोई अच्छी खबर आए तो वो अच्छी बात है, या फिर थोड़ा सा वेट करिए कि मार्केट में जो टेंशन लगी हुई है कि जो एनपीएस हैं वो तेज़ी से स्पाइक हो सकते हैं आगे आने वाले दिनों में, या फिर आपको आगे आने वाले दिनों में बैंकिंग में और भी ज़्यादा प्रॉब्लम आ सकती है और जो मॉरेटोरियम है वो बढ़ सकता है। कुछ भी ऐसे रीज़न हो सकते हैं जो Bank Nifty को और ज़्यादा नीचे ड्रैग करे। तो अगर Bank Nifty ऊपर नहीं जाएगा तो Nifty भी ऊपर नहीं जाके टिक पाएगा। तो इसलिए ध्यान रखिए कि ऊपर के लेवल पे अब आपको थोड़ा सा सतर्क रह के ही काम करना है। जो हाईएस्ट लेवल का जो टारगेट मैं अभी फ़िलहाल जो देख रहा हूँ वो मेरे लिए होगा ग्यारह चार सौ पचास। इसके ऊपर Nifty इतनी जल्दी सस्टेन करेगा ये पॉसिबिलिटीज़ बहुत ही कम दिख रही हैं मेरे को क्लियरली। अगर सस्टेन करता है तो बहुत ही अच्छी बात है मार्केट के लिए। सेम चीज़ Bank Nifty का मैंने आपको बता दिया है कि Bank Nifty में फ़िलहाल आप जैसा कि मैंने आपको बताया है कि ये जो लेवल है, देखो आप इस लेवल को जब हमने पार किया यहाँ पे, फिर उसके बाद हम कंटिन्यूसली इस लेवल पे आके कहीं ना कहीं हॉल्ट कर रहे हैं ये। लेकिन हो क्या रहा है, देखो Bank Nifty ऊपर गया, फिर हमने इस लेवल पे आए, फिर ऊपर गया, फिर इस लेवल पे आए, यानी इस लेवल को हम बार बार टेस्ट भी कर रहे हैं। तो हो सकता है कि ये जो लेवल है वो ब्रेकडाउन हो जाए, तो 20,000 का जो नेक्स्ट टारगेट है वो आ जाए। उसके बाद जो तेज़ी बनेगी वो काफ़ी अच्छी तेज़ी बन सकती है, जो कि Bank Nifty को 25,000 तक ले जा सकती है। तो फिलहाल आप ये समझ लीजिए कि अगर 21,000 टूटता है, उसके नीचे जाते हैं, तो 20,000 का टारगेट क्लियरली पक्का है। और अगर हम इस चैनल के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट कर देते हैं, यानी इक्कीस छः सौ के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट कर देते हैं और कंटिन्यूसली 5 6 7 दिन ट्रेड करते हैं, तो फिर आप फर्दर और वीकनेस देख सकते हो मार्केट के अंदर। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।